Weekend ka vaar पर क्या हुआ ऐसा जो munawar faruqui की इतनी हेट मिल रही है। मैं बता दूं आपको, यहाँ पर ayesha khan को काफ़ी ज़्यादा डांट पड़ी है salman khan के द्वारा और salman khan ने एक तरह से उनको काफ़ी ज़्यादा डांट फटकार लगाई है। उसकी वजह से salman khan के सामने ayesha khan बेहोश हो जाती है। जी हाँ, उनको चक्कर आते हैं और बेहोश हो जाती है। वो salman khan की डांट से वो काफ़ी ज़्यादा डिप्रेस्ड हो जाती है और वहीं पर गिर जाती है। Weekend ka vaar का शूट जो है वो रोकना पड़ता है। यहाँ पर munawar लेकिन हंसते हुए नज़र आते हैं बाद में और इसी वजह से उनको काफ़ी ज़्यादा हेट पड़ी है। यहाँ पर मैं कुछ ट्वीट्स आपको दिखा देता हूँ। ये बिग बॉस तक का ऑफिशियल पेज है जहां पर बोला गया है Munawar is such a fake and liar, he is cleverly using Ayesha to be seen as a victim. 10 दिन से लव एंगल चला रहा है, आयशा के साथ फीलिंग दिखा रहा है, प्रपोज भी कर दिया इनडायरेक्टली। और जब आज पूछा गया तो बोलता है नजीला के पास वापस जाना है। He is using Ayesha to save his face and not being more exposed on national television. ये उनका कहना है यहाँ पर munawar के लिए। और यहाँ पर दूसरे जो ट्वीट्स है, ईशा ने भी यहाँ पर कहा है Biggboss 17 के हाउस में, ईशा मालवीय ने यहाँ पर कहा है कि Munawar is responsible for Ayesha's condition, यानी आयशा की जो कंडीशन है उसके लिए munawar ही है, उनको झूठे होप्स दिला रहा है। जब आयशा एंटर की थी वाइल्ड कार्ड के रूप में तब munawar ने बोला था मुझे लगा नजीला आएगी वाइल्ड कार्ड में, उसके लिए मैं प्रिपेयर था। तो वो बोल रहे हैं today he saying that that Ankita someone जो शो में नहीं आता है एंड that Nazila. तो यहाँ पर वो काफ़ी बड़े एक्सपोज होते जा रहे हैं munawar faruqui। और यहाँ पर एक और ट्वीट जो है made fun of Lord Ram, Ram ji का मजाक उड़ाया गया है, हिंदुइज्म को मैनी टाइम्स यहाँ पर मॉक किया गया, सिंपैथी ली गई ऑडियंस के द्वारा। और now he is Bigg Boss doing for clear his image, यानी अब वो बिग बॉस कर रहे हैं इमेज क्लियर करने के लिए। तो ये सारी चीज़ें हैं यहाँ पर। salman khan को भी काफ़ी ज़्यादा डांट फटकार के बाद उनको भी काफ़ी हेट पड़ रही है यहाँ पर।
salman khan को भी काफ़ी हेट पड़ रही है, उसकी वजह मैं बता देता हूँ। जब डॉक्टर यहाँ पर बोलते हैं salman khan से कि इनकी बीपी बहुत कम है और लो बीपी के कारण ये बेहोश हुई है, तो वहाँ पर salman khan बोलते हैं वीक पर्सनालिटी क्यों आना था, फिर मेंटली नहीं हो वगैरह वगैरह। तो ये उन्होंने वहाँ पर मजाक उड़ाया है।
यहाँ पर बिग बॉस तक के ऑफिशियल हैंडल ने ये कंफर्म किया है कि ये बातचीत हुई है उनके बीच में। और अब मैं बता दूं ayesha khan बिल्कुल ठीक है और वो वापस Biggboss 17 के हाउस में आ चुकी है। ट्विटर पर इन सबको लेकर काफ़ी ज़्यादा बवाल मचा हुआ है और munawar faruqui और salman khan को काफ़ी हेट पड़ रही है। उनकी वजह से ayesha khan जब बेहोश हुई थी तो दोनों मजाक उड़ाते हुए नजर आए थे। जहां पर munawar हंस रहे थे तो वहीं salman khan मजाक उड़ा रहे थे।
मैं बता दूं आपको, रिंकू धवन घर से बेघर हो गई है और रिंकू धवन को सबसे कम वोट मिले थे। चार लोग यहां पर नॉमिनेट हुए थे, रिंकू धवन, Ayesha khan, नील भट्ट और यहां पर एक और शख्स थे जो टॉप पे थे, उनका नाम था अभिषेक कुमार। तो यहाँ पर सबसे कम वोटों के कारण डबल एविक्शन हुआ है। यहाँ पर रिंकू धवन तो गई है, साथ में यहाँ पर नील भट्ट भी गए हैं, घर से बेघर हो गए हैं। नील भट्ट की जो वाइफ थी वो पिछले हफ्ते यहाँ से बेघर हुई थी Biggboss 17 के हाउस से, और इस वीक नील भट्ट भी बेघर हो गए। इसकी बड़ी वजह यह है कि उनतीस जनवरी को यहाँ पर शो का फिनाले है।
फिनाले वीक के लिए सिर्फ टॉप फाइव और टॉप सिक्स चाहिए, तो यहाँ पर आपको हर वीक अब डबल एविक्शन दिख सकता है। तो ज़्यादा जानकारी के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें। यहाँ पर बिग बॉस से रिलेटेड हर खबर आपको सबसे पहले मिलती रहेगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।